असलाम उलेकुम जी बिट ऐसा है कि अपने पहले लेक्चर के साथ हम आपके खिद्मत में फिर हाजिर हैं सबक में क्या है अभी पिछले ही दिनों आप लोगों ने कौसेन की अलामत पढ़ी ये कौसेन की अलामत है किसी साबका ख्याल की वजाहत के लिए साबका ख्याल की वजाहत के लिए हमने ये अलामत इस्तमाल की थी अकबरी के हमाकते हमारा सबक है और ये शुरू होता है हमारा कौसैन से अक्परी मिजाजदार बहु, मिजाजदार बदमिजाज हो गई बदमिजाज ये अपनी मरज़े के मालिक एक खासी बेवगूफ और फुहड लड़की है फुहड बदसलीका हो गई, ये पुराने किताब मैंने कौले से उठाई है इस पर कुछ अलफाज मैंने गलत भी लिखे गऊंगे, पता नहीं किसने पढ़ाई हुई है फुहड बदसलीका हो गई, खासी बहुत ज़्यादा सबक का पिछला एहवाल है कि अकबरी मिजाजदार बहु एखासी फुहड और बेवपुफ लड़की है जिसकी शादी मुहमद आकिल से हुई मुहमद आकिल उसके शोर का नाम है मैंने आपको पहले बताया था कि नावल के जो किरदार है वो इसमबा मुसम्मा है अकबरी बड़ी है, असगरी छोटी है, मुहमद आकिल अकलमद है ये आपका पहला MCQ बनेगा अकबरी को सुस्टाल में किस नाम से पुकारा जाता था मिजाजदर बहु के नाम से अकबरी कैसी लड़की थी? अकबरी बेवकूफ और फुहड लड़की थी एक और MCQ बनेगा आपका अकबरी की शाद एक इस से होई, मुहमद आकिल से होई ये हमारा एक और MCQ हो गया उसने सास उसर से लड़ने जगडने के बाद रूट कर अपने खामिन के साथ अलग घर में रहना शुरू किया ये नावल का पिछला एहवाल है ताकि कुछ नावल आपको समझ में आ जाए वैसे मैं पूरी कहानी खुलासे में आपको सुना चुका हूँ लेकिन उसकी बत इंतिजामी और नासमझी ने नासमझी कम अकली हो गई गर को परबात करके रख दिया इसी दौरान में वो कुटनी के हटे चड़ गई कुटनी का मतलब है फरेबी चालाक और मकार औरत जिसे आप फरेबन भी कह सकते हैं जिसे आप नौसर बास भी कह सकते हैं आपने असुना के लिए हम जो अलामत इस्तमाल करते हैं वो कोसेन की अलामत है यह हिसा आप खुलासे में भी ब्रैकेट में शामिल करेंगे अब जो टेक्स्ट है वो यहां से शुरू होगी आपकी इतिफाक से उन दिनों एक उटनी शहर में वारिद थी वारिद होना दाखिल होना आना या गुसना अकबरी की बदबक्ती कहलें के इधर अकबरी ने अलग मकान लिया इधर इतिफाक से एक फरेबी मकार चलाक औरत शहर में दाखिल होगी लोगों को लूटने के लिए और हर तक उसका गूल था उसका शोर था उसकी शोरत थी कि शहर में एक कुटनी हजन का भेस बदल के आई हुई है लोग ज़रा मुतात रहें मुम्मद आकिल ने भी बीबी से कह दिया था कि किसी अजनबी औरत को अजनबी अनजान हो गई ना आशना हो गई घर में मत आने देना उन दिनों एक कुटनी आई हुई है कई घरों को लोट चुकी है शोर चुकी अकल मन था उसने बीबी को बावर कराया कि एक ठगनी एक कुटनी एक मकार आयार औरत शहर में आई हुई है कई घरों को लोट चुकी है लियाज अगर ऐसी कोई अजान औरत घर में दाखिल होने की कोशिश कर तो उसे घर में हरगे मत आने देना लेकिन मिजाचदार शिद्द से बेवकूफ थी शिद्द से बहुत ज्यादा बेवकूफों की निशानियों से एक निशानी ये है कि उनी जिस बाद से मना किया जाए उस बाद को वो जादा सिद्द से करते हैं तो अकबरी भी ऐसी ही थी उसे तुधस्त पैदा हो गया कि शोहर ने उसे ऐसा अप क्यूं किया उसके साथ ऐसा क्यूं किया उसकी आदत थी हर एक से जल्द घुल मिल जाना गुल मिल जाना बे तकलुफ हो जाना एक दिन वही कुटनी हज्जन का बेश बना बेश बनाना रूप बदलना हो गया उस कुटनी ने हज्जन का रूप बदला हुज्जन लफज नहीं है लफज हज्जन है हाजी के मोनना सो गई उस गली में आई ये मकार अजन बेवकुप वड़तों को पुसलाने के लिए तरह तरह के तवरुकात तवरुकात ऐसी चीजें जिन से बरकत हो बरकत की हामिल चीजें जिन से बरकत हासिल हो और सदहा किसम की सदहा सैकड़ों हो गई अपने पास रखा करती थी पेराग्राफ यहां से आपका पेराग्राफ बनेगा शुरू हो गई यहां से मुझे नहीं पताते हैं कि हरजन चुके उस वो औरत हूँ चुके हरजन के रूप में आई थी हजन एक पाक बाज औरत हो गई उसने सपैद सकार्प पैनावा था उसके बाल सरके सपैद थे गले में उसने तस्पीह और मंके डाले होई थे उसने लोगों को बहलाने के लिए फरेव देने के लिए मुझे पास रखी हुई थी वो चीज़ें कौन कौन से थी उसके पास मुझे पास तस्पीहाद थी उसके पास तस्पीहाद थी उसका कहना था ये तस्वीहाद वो खालिशन मक्का मुकर्मा मदेन मुनावरा से लाई है इसकी जियारत भी की जा सकती है और को खरीदना चाहे बरकत के लिए तो उसे खरीद भी सकता है खाक शिफा खाक शिफा क्या है? खाके शिफा से मतालिक दो तरहा की रिवायात मिलती है हमारा एक तबका है उसका कहना है कि ये मदीना मुनवरा की मती है जो मरिजों को शिफा देती है हमारे दूसरे तबका कहना है जिसे हम एले तशी कहते हैं ये कर्बला की मती है जो शिफा देने के काम आती है तो उसके पास खाके तश्बी थी खाके शिफा कुछ मती उसके पास थी मती हकीका तो मती असली मती नहीं थी अकबरी का हजजन का ये कहना था कि मती मदीना मुनवरा की है या कर्बला की मती है जम जमियां उसके पास जम जमियां भी मुझूद थी जमजमिया आबे जमजम पिलाने का बरतन जमजमिया कहलाता है उसके पास छोड़े-छोड़े मट्टी के मट्के थे छोड़े मट्टी की प्यालियां थी पिछले जमानों में हाजी हज़ पर जाय करते थे तो साथ मट्टी के छोड़ छोड़ बर्तन भी उठा लाते थे उन में जमजम डाल के लोगों को पेश किया करते थे उसे जमजमी का जाता है मदीना मुनवरा की खजूरें उसके पास वोच खजूरें थी जो हकीकत में मदीना मुनवरा की तो नहीं थी लेकिन उसका ये कहना था ये खजूरें खालिसान मदीना मुनवरा से लाई गई हैं जबके वो आम खजूरें थी कोहितूर का सुर्मा तल्मी है हम सारे तफसीर तश्री में देंगे कोहितूर का सुर्मा कोईतूर का सुर्मा भी मजूद था जब मुसल असलाम ने अल्ला ताला से उसके दीदार की तलब की बाकि जबानी सुन लेंगे आप लोग अल्ला ने दीदार ने कराया जब दीदार कराया तो मुसल असलाम बेहुश हो गए उनके साथ आने वाले तमाँ के तमाम साथ ही चालिस लोग थे मौत का शिकार हो गए और कोहेतूर पर तजल्ली गिरी तो कोहेतूर सुर्मा बन गया उसके पास कुछ सुर्मा माजूद था हाकीकि सुर्मा तो नहीं था मगर हजजर्ण का ये कहना था कि ये सुर्मा का खालिसन कोहेतूर से लेकर आई है जब तूर्च सुर्मा बना था तो कुछ सुर्मा उसके हाथ लग गिया था अब ये सुर्मा जूद असर है इसे आंकों में डालने से इनसान की बेनाई तेज हो जाती है बकॉल गालिब हम यहां लिख सकते हैं क्या फर्ज है कि सब को मिले सब को मिले एक सा जवाब आओ कि हम भी सैर करें कोहे तूर की हमारा हवाला आजाए कबाने से सुर्मा था खाना कावा के गिलाफ का टुकडा उसके पास सिहा रंग का एक कपड़ा था उसके बारे में उसका यह कहना था यह आम वर मामूली कपड़ा नहीं है खुश्बुदार कपड़ा था बलके जब खाना कावा का गिलाफ तब्दील किया गया था तो खाना कावा के गिलाफ का छोटा सा टुकडा उसकी हाथ लग गया था अब वो तवरुक के तौर पर उतुकड़ अपने साथ रखती है अकीकुल बहर अकीकुल बहर कहा जाता है एक कीमती मौती को अकीकुल बहर अकी के पत्थर का नाम है जाम तोर पे नगीने के तोर पे अंगोटियों में जड़ा जाता है नगीने के तौर पर अंगोटियों में जड़ते हैं उसके पास मूंगे के दाने थे अगला हच्छा हमारे पास मूंगे के दाने मूंगे के दाने मूंगा एक समदरी दरखता है समंदरी द्रक्त का नाम है जब समंदर में तूफान आता है तूफान आता है तो ये द्रक्त तूट फूट का शिकार होजाता है तूट फूट का शिकार होजाता है लहरें बहा कर इसके हिसे साहिल पर ले आती है इन्हें सीपीयं भी कहा जाता है ये बेटा मोंगे के दाने हो गए उसके पास कुछ सीपीयं थी युन्हें मोंगे के दाने कहा जाता है नादे अली नादे अली क्या है? नादे अली, रजिलत अलनों ख़र्द अली रजिलत अलनों की ख़र्द फात्मा रजिलत अलनों को सिखाई हुई एक दूआ है जिस से आफात दूर होती है इसके लबजी मानी अली रजी लगालनों को मदद के लिए बुलाओ के है उसके पास एक दूआ थी नादे अली पंसूरा था पांच दूआओं का पांच सूरतों को कुरान पाक की किसी एक जगे कटा करना पंसूरा कहलाता है और बहुत सी दूआई गली में जो उसने आकर में दुकान खोली तो बहुत सी लड़कियां जम्म हो गई उसका मामूल था लोगों को ठकती थी सस्ती चीजें दो नमबर चीजें लोगों को महंगे दाम और फुरोग करती थी दुकान खुली लड़कियां जम्म हो गई बिजाज़दार ने भी सुना उसे भी खबर हुई बने गई उसने कहा गली से उटने लगे तुछ जन को यहां बुला लाना हम भी तवरुकात की जियरत करेंगे जुल्फन जाकडी हुई और जन को बुला लाई मिजाज़दार ने बह। खातिरदारी से खातिरदारी लिहाज या महबब हो गई लिहाज या मुखबत हजजन को पास बिठाया और सब चीजें देखी हजजन तो चाह रही थी तो कोई बेवकूफ और उसके हंते चड़े ऐसे में इतफाक से हजजन के पास जुल्फन आ गई जुल्फन ने आके बताया कि मिरी मालकन ने आपको बलाया है जब बजन खोशे खोशे भागी आई तो अकपरी ने बड़ी मुखबत से बड़ी लिहाज से कि बहुत पाकीजा सिफात औरत है और मेरे कहने पे आ गई है लिहाज़ा मुरबत लिहाज का मुझारा किया सुर्मा और नादे अली दो चीजें पसंद की आपका MCQ बनेगा हज़न ने बिजाज़दार को बातों ही बातों में ताड लिया ताड लेना, पहचान लेना, जाँच लेना उसने पहचान लिया कि ये औरत जल्द धब पर चड़ जाएगी धब पर चड़ जाना हाथ आ जाना धोके में आ जाना मकार चलाक औरत थी वो समझ गई कि बेवगुफ औरत है इसे असानी से जाल में पांसा जा सकता है उसने क्या किया? उसने एक पैसे का बहुत सा सुर्मा तोल दिया, MCQ बनेगा सुर्मा कितने का दिया? एक पैसे का और दो आने को नादे अली हवाले की MCQ बनेगा उसे सस्तिकर के चीज़े दे दी ताकि उसे फांसा जा सके और फिरोजे की एक अंगूर्थी तबरुक के तोर पर अपने पास से उसे दी पैरा ग्राफ आपको यहां खत्म होगा अपने पास से मुफदी मिजाज़दार रीज गई रीज जाना आशिक हो जाना अब मिजाज़दार तो बहुत हैरान हुई के कहां मुझ जैसी नापाक गलीज कमतर आम मामुली लड़की और कहां हज़ज़ज़ज़़शी ओरत ने असफ़ा और मुझे इतना बड़ा तौफ़वस ने दे दिया इसके बाद अज़ज़ज़ज़ज़़च ने समंदर का हाल अरब की कैफिया कि कहां ने सारी आगयाएगी जहब आएगी तो मैं उबको बता दूँगा और दिल से जोड़कर दिल से जोड़ना खुछ साखता बातें करना ऐसी बातें की कि मिज़ाज़़च ने कमाल शौफ से सुना और उसकी तरफे खास इलतिफात किया खास इलतिफात करना खास महबत का मुझारा करना इलतिफात महबत हो गई हजज़़च ने पूछा क्यूं भी तुम्हारे को बाल बच्चा नहीं बाल बच्चा उलाद हो गई ओड़तों की सबसे पहली कमजोरी उलाद और उसके बाद शोहर की महबत बिसाज़़च दार ने आख खेंच कर कहा आख खेंच कर कहना अफसुर्द़गी से कहना उसे बड़ी अफसुरती किसी कहा हमारी तकदीर ऐसी कहा थी हमारी गिसमत ऐसी कहा थी कि हमारे यह बच्चे होते हज्जा ने पुछा बिया को कितने दिन हुए बिया शादी हो गई मिजाज़दार ने कहा भी बरस रोज नहीं हुआ बरस रोज एक साल मुकमल होना एक साल मुकमल होना और एक साल मुकमल होने से कबल भला अलाद कहां पैदा होती है बिजाज़दार की बेखली का अब तो हजन को यकीन हुआ और दिल में कहने लगी कि इसने तो अलाद का नाम सुनकर ऐसे आखेंची है जैसे बरसों का उमीदवार हजजन ने कहा नाउमीदी की बात नहीं तुम्हारे तो इतने बच्चे होंगे कि तुम संभाल भी ना सकोगे ये बेटा हमारा पहला सफ़ा मुकमल हुआ हजजन ने उसे तसलिद दिलाए कि तुम नाउमीद मायूस मत हो मेरे पास तावीज भी है मेरे पास गंडे भी है मेरे पास बहुसे दुआइं भी है मेरे पास बहुसे अद्वियाद भी है मैं तुम्हें तमाम अद्वियाद होंगी और अद्वियाद के इस्तमाल से तुम्हारे इतने बच्चे हो मुने संभाल भी ना सकोगी ये आज का हमारा पहला लेक्चर मुकमल हुआ कल इंशाला नए लेक्चर के साथ आपके खिरमत में फिर आजिर होंगे तब तक किले मुझे अजाज़त देजिए अलाफिस